ओरिजिन सीरीज के इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं एक ऐसे कॉमिक बुक कैरेक्टर की ओरिजिन जिसकी इंटेलिजेंस ही उसकी सुपर पावर है। उसका दिमाग एक सुपर कंप्यूटर से भी ज्यादा तेज है। हम बात कर रहे हैं सबके चहीते चाचा चौधरी के बारे में। चाचा चौधरी Diamond comics का सबसे फेमस कैरेक्टर है जो सबसे पहली बार 1971 में लोटपोट नाम की मैगजीन में अपीयर हुआ था और वो आते ही इतना ज्यादा फेमस हो गया कि उसकी एक अलग सेपरेट कॉमिक्स लानी पड़ी। चाचा चौधरी को प्राण कुमार शर्मा जी ने क्रिएट किया था। चाचा चौधरी को बनाने के लिए प्राण सर ने हमारे इतिहास के सबसे फेमस और महान बुद्धिजीवी चाणक्य से प्रेरणा ली थी। चाचा चौधरी की कॉमिक्स 10 रीजनल लैंग्वेज और इंग्लिश में छापी जाती है और उसके 10 मिलियन से ज्यादा कॉमिक्स छापी जा चुकी हैं और वो Diamond comics की हाईएस्ट सेलिंग कॉमिक्स में से एक है। और इसके पहले दो issue International Museum of Comic Arts में इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यूएसए में। प्राण सर को कॉमिकॉन ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से नवाजा है और भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री सम्मान से नवाजा है। चाचा चौधरी कैरेक्टर की बात करें तो चाचा चौधरी एक मिडिल क्लास अंकल हैं जिनके पास कोई सुपर पावर तो नहीं है, बट वो अपनी इंटेलिजेंस के दम पर किसी को भी मात दे सकते हैं। लोग कहते हैं कि उनका दिमाग एक सुपर कंप्यूटर से भी ज्यादा तेज चलता है और चाचा चौधरी जब भी बाहर जाते हैं तो अपने घर का दरवाजा बंद नहीं करते, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर उनके घर में किसी ने चोरी की तो वो उसे आसानी से पकड़ लेंगे। चाचा चौधरी अपने जवानी के दिनों में एक जबरदस्त बॉक्सर थे जो कभी कोई मैच नहीं हारे। चाचा चौधरी एक हाईली इंटेलिजेंट डिटेक्टिव हैं जो चोरी और रॉबरी जैसे केसेस सुलझाते रहते हैं। वो ठगों और करप्ट ऑफिसर्स को मजा चखाते रहते हैं। इसमें उनकी हेल्प साबू करता है जो जुपिटर से आया एक एलियन है जिसकी हाइट 10 फीट है। वो बहुत स्ट्रांग है। साबू एक बार धरती पर आया और बिन्नी चाची के हाथों का बना हुआ खाना उसने खाया और उसने ये फैसला किया कि अब वो यहीं रहेगा। बिन्नी चाची चाचा चौधरी की पत्नी है जो अधिकतर बेलन लिए ही नजर आती हैं। चाचा चौधरी का एक कुत्ता भी है जो एक है तो एक स्ट्रीट डॉग बट वो बहुत ज्यादा लॉयल है। उसका नाम उन्होंने रॉकेट रखा है। चाचा चौधरी और साबू ज्यादातर चोरों और छोटे मोटे रॉबर्स को पकड़ते रहते हैं, पर उनका सबसे बड़ा दुश्मन राका है। राका एक डकैत था जो पुलिस से बचने के लिए एक घर में जा छिपा था और वो घर एक वैद्य का था और पकड़े जाने के डर से उसने एक बोतल में रखी चीज को जहर समझकर पी लिया, जो जहर नहीं बल्कि अमृत निकला और वो अमर हो गया। राका और साबू के बीच में फाइट होती ही रहती है। साबू उसको हर बार हरा तो देता है पर वो उसको मार नहीं सकता, इसलिए वो उसे बहुत दूर छोड़कर आता है जहां वो किसी को परेशान ना कर सके। हम सबको याद ही होगा कि हम लोगों ने चाचा चौधरी पर बनी सहारा टीवी पर आने वाली सीरीज देखी थी जिसमें रघुवीर यादव ने चाचा चौधरी का किरदार निभाया था और प्रवीण कुमार साबू का।
और टून्स मीडिया ने अब चाचा चौधरी पर एक कार्टून सीरीज भी बनाई है जो हॉटस्टार पर अवेलेबल है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आप नेक्स्ट अपडेट मिस ना करें।
Afraid to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.